नमस्कार सभी सहारा निवेशकों को मेरी ओर से सादर प्रणाम। तो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel information with PK पर। मैं हूं पिंकू कुमार प्रजापत और आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन विद PK। सो सभी निवेशकों के लिए आज का जो वीडियो है, हम थोड़ा अलग हटके आप सभी को बताने वाले हैं भुगतान को लेकर के। राज्यसभा में जो मीटिंग हुई कैबिनेट की, उसमें आज फिर सहारा के मुद्दे को उकसाया गया, सहारा के भुगतान को लेकर बात की गई, हम लोगों का जो पैसा फंसा हुआ है उस पर चर्चा की गई। तो उसी पर हम आज डिस्कशन करने वाले हैं। क्या चर्चा की गई, हम लोगों के पैसा जो है मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा, किस प्रकार से मिलेगा, वो सब आप सभी को हम डिस्क्राइब करने वाले हैं। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज का वीडियो जो है थोड़ा अलग हटके रहने वाला है। राज्यसभा में जो सहारा का मुद्दा उठा है उस पर जो चर्चा की गई है उस पर हम भी डिस्कस डिस्क्राइब करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा अनुरोध है कि कृपया चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे इस प्रकार की आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सर्वप्रथम आपके पास पहुंच सके। तो दोस्तों, आपका बिना समय गवाए हुए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, जो हम लोगों का पैसा फंसा हुआ है सहारा इंडिया के अंतर्गत, उस पर चर्चा ये की गई है, मुद्दा इस बात का उठाया गया है कि जो सहारा पीड़ितों का पैसा जमा हुआ है सहारा इंडिया के अंतर्गत चारों सोसाइटियों में, तो उस पर चर्चा उठी कि इसका जो भुगतान है आखिर किस प्रकार से होगा, जनता परेशान है, उसका भुगतान कब किया जाएगा। और तो और ये कहा गया कि सहारा रिफंड पोर्टल भी लॉन्च किया गया। सहारा रिफंड पोर्टल लॉन्च करने के बाद माननीय सहकारिता मंत्री ने ये बताया था कि इस पोर्टल पर जो आवेदन करेगा उसका पैसा 45 दिन के अंदर या 45 दिन के बाद में मिल जाएगा, लेकिन उनका पैसा नहीं मिला हुआ है। तो इस पर उन्होंने पूछा आखिर पैसा कब मिलेगा, और लोगों ने जो है काफ़ी प्रयास भी किए और उसका पैसा नहीं मिला। और जो ये डेफिशिएंसी कम्युनिकेटेड या अदर प्रकार से जो मैसेज हमारे पास भेजे गए हैं, जनता के पास भेजे गए हैं, जो भी सहारा निवेशक हैं उनके पास मैसेज भेजे गए हैं, उनका आवेदन रिजेक्ट किया गया है। इस पर ये प्रश्न उन्होंने पूछा आखिर इसका क्या कारण है और पैसा उनका कब मिलेगा। तो रिप्लाई उन लोगों ने दिया कि जो सहारा पीड़ित हैं उनका पैसा जो है फ़ेज़ वाइज दिया जा रहा है। अब फ़ेज़ वाइज दिया तो जा रहा है, लेकिन भुगतान से जो है निवेशकगण संतुष्ट नहीं है, क्योंकि जो पैसा मिल रहा है वो पैसा बहुत ही कम मात्रा में मिल रहा है और कम मात्रा के लोगों को मिल रहा है। तो उन, उन लोगों ने बताया कि जो भुगतान हो रहा है वो भुगतान फ़ेज़ वाइज हो रहा है, दस हज़ार रुपया ही हो रहा है। अभी छोटे निवेशकों को भुगतान किया जा रहा है। अब छोटे निवेशकों को किया जा रहा है, बड़े निवेशकों को क्यों नहीं किया जा रहा है? सबसे मेन चर्चा की ये भी बात है, क्योंकि हर प्रकार के इन्वेस्टर इस सहारा इंडिया के अंतर्गत हैं। तो काफ़ी देर तक बहस चली, चर्चा चली, तो उन लोगों ने बताया कि एक एक पैसा जो है सहारा इन्वेस्टर्स का लौटाया जाएगा, फ़ेज़ वाइज लौटाया जाएगा। प्रथम फ़ेज़ में जो है दस हज़ार रुपया और सेकेंड फ़ेज़ में उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के रूप में लौटाया जाएगा फ़ेज़ वाइज। तो हम लोगों का पैसा जो है इस प्रकार से अगर देखें तो हो सकता है हम लोगों का जो पैसा है जल्द मिल जाए, लेकिन विश्वास तो नहीं हो रहा है दोस्तों। तो इस प्रकार की चर्चा आज जो है राज्यसभा में की गई दोस्तों। तो दोस्तों हम यहीं पर अपनी वीडियो को एंड करना चाहेंगे। और दोस्तों वीडियो पसंद आई हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।